अगर आप अपने MI या फिर POCO के फोन में एप हाइड करना चाहते हो तो यह वीडियो आप सब एक लिए बहुत ज्यादा यूसफुल होने वाली है गज़ अगर आप MI के फोन में एप हाइड करते हो पहली बार तो पहली बार तो सेटिंग नहीं अपडेट के बाद और गज़ सिंपल आपको यहां पर क्या करना सबसे पहले कि हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लेना उसके बाद यहांप से पहले आप कि यहांप आप वाले option पे यहांपको अपको है बिल्कूल नहीं देखने को मिलने वाला है अब हईड आप जब सर्च कीजिए दिए न तो यहां पर आपको दिख जाएगा यह वाला से इतिक इसकी तो यहां पर आप सिंपल से ले आप से लेंग से करना चाहते है या फिर स्लाइड करके वो सेटिंग यहां से कर सकते हैं अपने एप हाइड को बाकि यहां पर आपका नौटिफिकेशन और एप लॉक है बस यहां पर आपको में यह देखने को मिलता है लेकिन अगर आप पोकू के फॉन में एप लॉक लगा रहे तो आप कैसे लगा होगे सबसे पहले आपको क्या करना होगा सेटिंग अगयरा में आप धून धून के ठक जाओ लेकिन एक भी नहीं देखने को मिलेगा कहीं भी कि एप हाइड करने का ऑप्शन अगर आप पहली बार एप हाइड कर रहे हो तो आपको यहां अपने डॉर में आके यहां से दो बार स्लैड करना ऐसे ऐसे जब आप दो बार स्लैड करोंगे न तो आपका याप ऐप हाइड ऑटमैटिक खुल जाएगा उसके बाद आपको सेट अप करना होगा अपना पासवर्ड बनाना होग और अपने एप को हाइड कर लेना उसके अंदर और कोई setting नहीं है, simple setting रिफ दो भार slide करो और अपना app hide कर लो, अगर आपको app देखना भी होगा, तो यहां दो भार slide करके app देखना पड़ेगा, पोको के phone में, अभी मेरे पास भी focus का phone था, और मैं ठख गया डुण डुण के लेकिन नहीं मिला, तो आप भी ऐसे परिशान ना हो इसलिए मैंने सुच आपको वीडियो बना के बता दूँ तो यहां पर दो बार स्लाइड करने से आपका एप हाइड ऑप्सन मिल जाएगा सुच इस वीडियो में इतना है यह वीडियो आप सभी कैसी लेगी लाइक और कमेंट करके हमें जरूर बताना हमारे चैनल पर पहली बार आयों तो चैनल को सिस्क्राइब कर देना मिलते हैं असी दमाकेदार वीडियो के साथ